नमस्कार दोस्तों, एक महान और रहस्माई विचार समाई यात्रा क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होता अगर हम समाई को यात्रा कर सकते क्या हम अपने भविस या अतीत में जा सकते हैं यह विचार ही इसे एक अत्यंद रहस्माई विशय बनाता है समाई यात्रा के रहस्माई और मोहक कहाने शुरू होती है अगर हम एक सधारन इंसान के रूप में समाई की यात्रा कर सके तो कैसा होगा क्या हम अपने अतीद में वापर जा सकते हैं और गलतियों को सुधार सकते हैं या फिर हम भयूस को पुनर निर्वान कर सकते हैं और आने वाले घटनाओं को अपने अनुसार बदल सकते हैं यह सब जबाब हमें सोचने पर मजबूर कर देता है लेकिन क्या यह सब संभव है क्या समय यात्रा केवल कलपना ही एक विशित और अधुत विचार है या फरियत वास्तव में एक हो सकता है समय यात्रा के बारे में इतना रहसे है क्योंकि इसके बारे में कोई असपश्ट उतर नहीं है व्यग्यानिक और दर्शकों ने इस पर अनेक अध्यन किये हैं लेकिन किसी ने भी अंतिम निसकर से नहीं निकाला समय यात्रा के संबंद में कुछ ऐसी अनसुनी कहानी है जो हमें हैरान कर देती है इन किस्सों में लोगों की सामना आने वाली अतीत या भयूस की घड़नाओं का व्यूरन होता है जो हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या समय वास्ता में एक अग्यात और असमित जगा है लेकिन व्यज्ञानों को गे अनुसार समय यात्रा अभी तक संभव नहीं है इसके लिए वे बहुत सारे कारण प्रस्थूत करते हैं जैसे कि दखने की संभवनाव की कमी, अधित्य समय के खत्रों और इससे होने वाले व्यक्तिगत और समाजिक परिवर्तनों का खत्रा फिर भी कुछ लोग मानते हैं कि जो आज संभव लगता है वो कल संभव हो सकता है वे इसे अभिवक्ति के रूप में देखते हैं और समय यात्रा को अनिसाद्मों के रूप में एक संभवना वानते हैं इस रहस्मय और अधूत विचार के साथ हमें समय यात्रा के बारे में और भी अधिक अध्यान की आप सकता है हमें इस अन्यविश्व के अंतर जाने के आ सकता है ताकि हम समय की इस रहस को सुलजा सके कहीं न कहीं समय यात्रा हमारे जीवन का एक महत्कुन हिस्सा है हम सभी अपने अतीत या भईस के स्मिर्थियों को याद करते हैं और वे हमारे अनवों को परिभासित करते हैं समाई याद्रा के रहस्माई दुनिया में जोड़े जाने की यह चुनोती रही है कि हम जैसे उत्षुक्त और जिग्यासू लोग आगे बढ़ें सायद एक दिन हम इस रहस्माई को सुलजा सकेंगे और समाई के इस अत्यमधिक और वेग्यानिक सहरोग को समझ सकेंगे जब तक ऐसा नहीं होता हमें इस उत्षुक्त विचार के साथ अपना सफर जारी रखना चाहिए और हमें समाई के इस अत्षुक्त और रहस्मई सफर का आनन लेना चाहिए इस समाई यात्रा के रहस्ति को आस करने ना करने का विचार हमें उसके परभावी और समाजिक पहलों के बारे में भी विचार करने के लिए मजबूर करता है क्या होगा अगर कोई वेक्टी समय को यात्रा करने और अपने गल्दियों को सुधार सकता क्या अग्धियह उसके और उसके आस्पास के लोगों के लिए एक नई दिसा परदान कर सकता है समय यात्रा के रहस्मे दुनिया में हमेशा सोचना और विचार करने की प्रेरित रख्ती है इस रहस्मे और अद्वूत विचार के साथ अमारा सफर अभी भी जारी है और हमें इस समय के इस अंजाने और अद्वुद सफर का आनन लेना चाहिए